दोस्तों, अगर आप भी 24 फोर इंटू सेवन smartwatch पहनते हैं तो आपको सावधान होने की जरूरत है। बहुत ही ज्यादा smartwatch पहनना नुकसानदायक भी साबित हो रहा है। एक रिसर्च में यह भी पता लगा है। क्या नुकसान हो रहा है, इन सब के बारे में हम लोग समझेंगे डिटेल्स में। समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। प्लीज वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि इस टाइप की मैं वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम वीडियोस आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही होती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं। तो एक्चुअली हो क्या रहा है कि हाल फिलहाल कुछ वर्षों में लोगों के बीच में smartwatch को लेकर के बहुत ही ज्यादा क्रेज बढ़ गया है। ऐसे में कई सारी कंपनियां एक के बाद एक smartwatch बाजार में ला रही हैं। वैसे तो smartwatch आपकी हेल्थ का पूरा ध्यान रखने की कोशिश करता है। यह आपके ब्लड प्रेशर से लेकर हार्ट रेट तक कई सारी चीजें मापने के लिए काम करता है, लेकिन ऐसी चीज है जो इसे खतरनाक भी बनाती है, और वो है smartwatch से निकलने वाला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, जो आपकी हेल्थ के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। इसके लिए आपको smartwatch को ज्यादा देर तक इस्तेमाल करना सही नहीं है। हाल ही में आई एक रिसर्च के मुताबिक ये smartwatch आपके सेहत के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है, ऐसा बताया गया है। smartwatch का अगर आप ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके सेहत को नुकसान पहुंचाएगा ही। smartwatch से निकलने वाला जो radiation है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, ये खतरनाक साबित होता है। अगर आपके बहुत ही पास है तो आपकी सेहत पर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। ऐसे में अगर आप 24 घंटे जो है 24 इंटू सेवन आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको यह आदत छोड़ने की जरूरत है। क्या समस्याएं आ रही हैं अगर हम उस पर जिक्र करें तो अगर आप smartwatch को हर समय पहनकर रखते हैं तो इससे आपके सिर में दर्द भी हो सकता है, क्योंकि ये radiation प्रभावित करता है। इतना ही नहीं, इससे लोगों की नींद रूटीन भी बिगड़ सकती है, क्योंकि जब आपके फोन पर नोटिफिकेशन आता है तो आपका smartwatch या तो रिंग देगा या फिर वाइब्रेट करेगा, जिससे आपकी नींद में भी खलल पड़ता है। इसीलिए कम से कम रात को सोते समय तो इसको जो है साइड में कर ही दें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी नींद पूरी नहीं होती है तो आपका मूड हमेशा स्विंग हो जाएगा, बहुत ही चिड़चिड़ापन आपके अंदर आएगा। साथ ही बार बार smartwatch को देखने से एक्चुअली कई बार फोकस में नहीं आ पाता, फोकस नहीं ले पाता, जिसकी वजह से आपको चिड़चिड़ापन भी होता है और ये दिन पर दिन बढ़ता हुआ चला जाता है। इसके अलावा smartwatch से भले ही radiation निकलता है, लेकिन इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि इसे कतई ना पहने। अगर आप थोड़ी देर के लिए smartwatch पहनते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है और उसी में आपके पूरे हेल्थ का चेकअप करके एक आउटपुट भी आपको दे दिया करेगा। लेकिन अगर आप इसको 24 घंटे ही पहन के रखते हैं और सोते समय भी पहनते हैं तो इसके radiation का खतरा थोड़ा-थोड़ा आपको जरूर होगा, जो आगे चल करके थोड़ी सी बड़ी प्रॉब्लम में बदल सकती है। इसीलिए आपको कम से कम रात में सोते समय तो आपको निकाल ही देना चाहिए।
इसके अलावा अगर नहीं निकालते हैं तो आप इसको एरोप्लेन मोड पे रख सकते हैं। ये सारे हम तरीकों की बात करते हैं इस radiation से बचने के लिए। तो radiation के प्रभाव से बचने के लिए ज़रूरी है कि जब आप वॉच का उपयोग नहीं कर रहे हैं तो इसे एरोप्लेन मोड पर रखें, यह वायरलेस कनेक्शन को डिसेबल कर देगा और वॉच को जो ये radiation है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का, उससे जो है आपको बचने का मौका मिलेगा और इसका प्रभाव आपके ऊपर कम हो जाएगा। इसके अलावा असिस्टेंट केस का उपयोग कर सकते हैं। बाजार में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड को कम करने के लिए अलग-अलग स्टाइल के जो है केस मौजूद हैं जो इस प्रभाव को कम करते हैं, वो आपको लगाना चाहिए अपने smartwatch के अंदर। आप अपनी पसंद का केस जो है ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन खरीद सकते हैं। हालांकि इसको खरीदने से पहले ये जानना बहुत ही ज्यादा आपके लिए जरूरी है, ईएमएफ को कम करते हैं या उसे पूरी तरीके से रोक देते हैं। इसके अलावा कोई केस इस्तेमाल करने से पहले यह भी आपको निश्चित करना है, सुनिश्चित करने की जरूरत है कि उसके अंदर कोई मेटल का उपयोग ना किया हो, क्योंकि मेटल जो है वॉच के अंदर से निकलने वाला जो radiation है इसकी मात्रा को और बढ़ा देगा। तो इस तरीके से सुरक्षित करने के लिए जो है आप केस यूज कर सकते हैं। बाकी डायरेक्ट अगर आप पहनते हैं तो आपके लिए कहीं ना कहीं नुकसानदायक हो सकता है। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।